So hi guys, I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे एंड अच्छा प्रॉफिट भी क्रिप्टो मार्केट से फिलहाल कमा रहे होंगे। तो हमारी अगली स्ट्रेटजी जो कि थी शॉर्ट टर्म, अगर हम एंट्री कर ले और 10% स्टॉप लॉस लगा ले अपनी एंट्रीज के ऊपर, तो हम अभी फ़िलहाल शॉर्ट टर्म गेन अभी भी हासिल करने का ट्राई कर सकते हैं। और रिसेंटली अगेन मार्केट ने दोबारा से नेक्स्ट लेग अप की तैयारी करी है और जहां पे बीटीसी $23,800 तक आज मॉर्निंग में हमने जाता हुआ ऑलरेडी देख लिया है। फिलहाल बीटीसी चल रहा है $23,200 और ये रैली कितनी लंबी जा सकती है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि शायद सब लोगों के दिमाग में होगा, क्या बीटीसी दोबारा 15,500 के आसपास आ सकता है कि नहीं? उसके लिए मैं लेके चलूंगा आपको आज कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, ताकि आप लोगों को जहां पे अच्छा प्रॉफिट बनाना है, प्रॉफिट के बाद profit booking करनी उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं उसको आपको समझाना चाहूँगा, दिखाना चाहूँगा उसको हमें कैसे करना है, वो पूरा का पूरा आपको मैं स्ट्रेटजी फिलहाल देना चाहूँगा। क्योंकि लोग क्रिप्टो के अंदर आ जाते हैं, एंट्री कर लेते हैं, लेकिन एग्जिट नहीं कर पाते हैं, और एग्जिट नहीं कर पाते तो एट the end वो प्रॉफिट बुक नहीं कर पाते। तो अगर आपने शॉर्ट टर्म एंट्रीज ली है, गेन हासिल करने की सोच रहे हो, पोर्टफोलियो के अंदर प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रॉफिट को बुक करना और प्रॉफिट कब बुक करना। तो वो सारी बातें आज हम वीडियो के अंदर करेंगे। कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं जल्दी से और इस टॉपिक को पूरा कवर करते हैं। बस आप लोगों से इतनी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक्स करना मत भूला करो, वीडियो के ऊपर अपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूला करो, और हमारे चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करा करो, सो that वो लोग भी नेक्स्ट बुल सीजन तक बहुत ज़बरदस्त क्रिप्टो के अंदर प्रॉफिट कमा पाए। चलते हैं ज़रा कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और जानते हैं क्या बिटकॉइन दोबारा सोलह हज़ार पाँच सौ, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार पाँच सौ डॉलर तक जा सकता है कि नहीं, या उससे भी नीचे उसका बॉटम हो सकता है, उसके बारे में हम जानते हैं आज की इस वीडियो के अंदर। आ, मेरा क्या ओपिनियन है वो मैं आपको आज फिलहाल इस वीडियो में शेयर करूंगा। वीडियो को लाइक अभी तक आपने कर दिया हो ऐसा मैं उम्मीद करता हूं, और साथ ही साथ अपना ओपिनियन अबाउट द मार्केट, आपका क्या ओपिनियन है, बीटीसी यहाँ से कहाँ तक जा सकता है या नीचे वापस कहाँ तक आ सकता है, ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, because it is very important for me to read कि आप लोग क्या सोचते हो about the market right now as well. So guys, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का फ़िलहाल हम करते हैं ट्राई आंसर देने का, लेकिन उससे पहले अगर हम मार्केट के हालात देखें तो आप देखेंगे एप्टॉस 41% बढ़ चुका है, जीएमटी 22% अगेन बढ़ चुका है, सोनम कॉइन अगेन 18% बढ़ चुका है, और हमारे बहुत सारे कॉइन्स अगेन ज़बरदस्त रैली अब दिखा चुके हैं, चाहे वो माना हो चाहे वो मैटिक हो। अगर आपने छोटी सी लेवरेज भी ली है तो आपको उसके ऊपर ज़बरदस्त पे ऊपर प्रॉफिट ज़रूर होगा। फिलहाल अभी तक हमने जो रैली को देखा है 23,200 अभी तक चल रहा था बीटीसी, नियर अबाउट अभी चल रहा है शायद $23,120 जब मैं वीडियो को बना रहा हूँ।
यहाँ पे अभी चल रही है twenty six of January, thirty first of January को आएगी बहुत बड़ी न्यूज़ एफओएमसी की मीटिंग, जो कि मैं पॉजिटिव एक्सपेक्ट कर रहा हूँ फिलहाल। लेकिन अगर हम अभी तक हमने जितना भी एनालाइज किया है 2020 के अंदर, हमने जितना भी प्रॉफिट कमाया, हमने टॉप के ऊपर एग्जिट किया, हमने बॉटम पे बहुत ज़बरदस्त एंट्रीज ली, उसका सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था वो था हिस्ट्री ने, यानी कि हमने हिस्ट्री को काफ़ी अच्छे से फॉलो किया जिसको लोग इग्नोर कर रहे थे। तो अगर अभी हिस्ट्री ही रिपीट होती है तो पहले जो हुआ था मैं उसके बारे में आपको समझाना बताना चाहूँगा, so that you guys understand the importance of booking the profit. अगर आप लोगों ने प्रॉफिट बुक करना नहीं सीखा तो कोई फ़ायदा नहीं है पोर्टफोलियो को ऊपर जाते हुए सिर्फ देखने का। अब इसके अंदर आपका ये भी क्वेश्चन होता है, सर profit booking के अंदर क्या हम लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो को भी छेड़ दें? तो मेरे दोस्त वो आपकी थॉट प्रोसेस है कि आपको क्या लगता है कि मैं इसके ऊपर 20%, 50%, 100% प्रॉफिट बना लिया, क्या ये आपके लिए इनफ है? या आप सोचते हो कि इनके ऊपर टेन एक्स बन सकता है इन प्रोजेक्ट्स के ऊपर 2024-25 की रैली के अंदर हंड्रेड एक्स बन सकता है इन रैली के ऊपर, तो वो आपके लिए इनफ है। तो वो आपको डिसाइड करना है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ शॉर्ट टर्म पोर्टफोलियो की, जिनको हमने एंट्री करके फिलहाल प्रॉफिट बनाने की कोशिश करी है। हमने 2017 की रैली के अंदर बहुत क्लियरली देखा, मैं जाना चाहूँगा 2017 की रैली के ऊपर ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स बीटीसी ने टॉप किया। एग्जैक्ट इन्हीं इसी दौरान हमने बीटीसी पे भी टॉप किया 2020 के अंदर, एग्जैक्ट सब कुछ सेम हुआ। बीटीसी ने यहाँ पे बॉटम बनाया 2000, अगर हम बात करें 18 के अंदर, जो को सारी दुनिया कह रही थी छः हज़ार डॉलर, लेकिन हमने तब भी माना नहीं था छः हज़ार डॉलर बॉटम होगा। बॉटम बना वही तीन हज़ार डॉलर के आसपास, जो कि हमने उस टाइम भी प्रेडिक्ट किया था, और बना थ्री थाउजेंड के आसपास का बॉटम दिसंबर 2018 के अंदर। इस बार 2021 के अंदर दिसंबर के अंदर एग्जैक्ट बॉटम वैसा ही बनता हुआ दिखाई दिया, जहां पे सब लोगों का था कि 16,700, 17,000 जो था वही बॉटम है, लेकिन बना 15,500 बॉटम, जैसे कि बना यहाँ पे थ्री थाउजेंड डॉलर्स बॉटम। इसके बाद मार्केट ने लगभग रिकवरी करी जनवरी के अंदर, और जैसे कि अभी मार्केट रिकवरी कर रही है फरवरी के अंदर, जैसे मार्केट अभी चल रही, चलने की उम्मीद हम कर रहे हैं। और उसके बाद मार्केट ने सीधा स्ट्रेट अवे पुश दिखाया। अगर आप देखेंगे तो थ्री थाउजेंड डॉलर्स से फोर्टी टू हंड्रेड डॉलर्स तक हमने रैली दिखाई, यानी कि फोर्टी परसेंट का गेन हासिल किया, जो कि अभी अगर हम बात करें तो अभी वैसा ही रैली अप हमने देखने को मिला है। फिलहाल बीटीसी थोड़ा सा डंप हो रहा है जब मैं वीडियो को बना रहा हूँ, बाईस हज़ार नौ सौ पचास डॉलर फिलहाल बीटीसी आ चुका है। कोई न्यूज़ मार्केट में आई है कि नहीं, I really don't know, लेकिन yes let us see what is what has happened in the market. तो अगर हम उसके बाद बात करें, मार्केट जो थी वो थ्री थाउजेंड डॉलर से सीधा चलेगी फोर्टीन थाउजेंड डॉलर्स, लेकिन क्या मार्केट वहाँ पे उसके बाद ऊपर ही जाती रही? तो उसका आंसर दिया मार्केट ने खुद। मार्केट ने जब टॉप लगाया 19 के अंदर दोबारा से फोर्टीन थाउजेंड डॉलर, यानी कि फोर एक्स कर गई मार्केट, वहाँ से लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ओवर कॉन्फिडेंट हो गए। उसके बाद हुआ क्या, मार्केट ने दोबारा से करेक्शन ली और मार्केट चली गई लगभग छः हज़ार डॉलर, और उसके बाद दोबारा क्रैश होते हुए चली गई लगभग चार हज़ार, तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार डॉलर, तीन हज़ार आठ सौ डॉलर के आसपास I will say.
दोबारा मार्केट ने ये बॉटम दिखाया, एक सडन क्रैश हुआ बहुत बड़ा, और उसके बाद मार्केट ने दोबारा कभी भी पीछे मुड़ के नहीं देखा। ये क्रैश हुआ था 2020 मार्च के अंदर, यानी कि हम इस क्रैश को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर पूरे चार्ट्स को अगर हम रिपीट करते हैं, हर चीज़ को रिपीट करते हैं, तो ऐसा क्रैश अभी हम बात कर रहे हैं 2019 के अंदर। हमने यहाँ पे 2018 के अंदर बॉटम देखा, रैली अप करती गई मार्केट, 2019 के अंदर ऊपर गए हम काफ़ी हद तक जून जुलाई तक, और उसके बाद 2020 मार्च के अंदर हमने करेक्शन देखा। तो यहाँ पे ये ओवर कॉन्फिडेंस में आना और कहना कि मार्केट यहाँ से शायद तीस हज़ार चली जाएगी, चालीस हज़ार चली जाएगी, दोबारा कभी नीचे नहीं आएगी। तो अगर चार्ट और हिस्ट्री को अगर हम रिपीट करते हुए बात कर सकते हैं तो हिस्ट्री कहती है कि हम दोबारा से नियर अबाउट 15,500 के आसपास शायद आने वाले टाइम में दोबारा आए। लेकिन यहाँ से क्या हम तेईस हज़ार के ऊपर जाएंगे कि नहीं जाएंगे? I really feel कि मार्केट के अंदर जो सेंटीमेंट्स फिलहाल थोड़े से इंप्रूव हुए हैं, मार्केट के अंदर जो चीज़ें चल रही है, एफ ओ एम सी न्यूज़ वगैरह जो आने की चांसेस है वो बेटर होने के चांसेस है। तो यहाँ से मार्केट और रैली अप करनी चाहिए, जहाँ तक मेरी प्रेडिक्शन है। मार्केट यहाँ से पच्चीस तीस हज़ार डॉलर तक जा सकती है, जो कि मैं उम्मीद कर रहा हूँ। उसके बाद बीटीसी को करेक्ट होने के लिए अगर हम बात करें, बीटीसी ने फोर्टीन थाउजेंड डॉलर स्टॉप लगाया था, उसके बाद जो बॉटम बना था वो था लगभग चार हज़ार साढ़े चार हज़ार डॉलर का, जो कि यहाँ बना था मार्च बारह के अंदर। मैं मानता हूँ दोबारा से हम शायद वो पंद्रह हज़ार डॉलर के आसपास बीटीसी को देख सकते हैं, लेकिन उससे नीचे का जो हमारा डाउट था बारह हज़ार डॉलर जाने का, वो अब चांसेस ना के बराबर अब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री सेज कि फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर जो था दिसंबर के अंदर जो बॉटम बनता है, उसके बाद जो मार्केट रिकवर करती है, उसके बाद जो मार्केट दोबारा करेक्ट होती है वो उस लेवल से नीचे कभी नहीं जाती है। तो मैं कहूँगा पिछली बार जो तीन हज़ार डॉलर बॉटम बना था, थ्री थाउजेंड डॉलर्स, उसको मैं कंपैरिजन कर सकता हूँ पंद्रह हज़ार पाँच सौ डॉलर से। और नेक्स्ट टाइम अगर मार्केट में करेक्शन होती है और मार्केट तीस हज़ार डॉलर चली जाती है यहाँ से और मार्केट दोबारा करेक्ट होती है, तो I believe सत्रह हज़ार डॉलर के नीचे या पंद्रह हज़ार पाँच सौ डॉलर के नीचे मार्केट दोबारा नहीं जाएगी। लेकिन अगर ये क्रैश दोबारा आता है, अगर हमने प्रॉफिट बुक नहीं किया तो हमारा सारा रैली अप वेस्ट हो जाता है। तो मेरी आप लोगों से बस यही गुजारिश है, अगर आप किसी चीज़ पे कॉइन के ऊपर एंट्री सौ डॉलर पे ले रहे हो, वो कॉइन अगर एक सौ चालीस डॉलर चला जाता है, आप एक सौ बीस के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा दो, बीस परसेंट प्रॉफिट पक्का होगा ही होगा, ये समझ के आप उसके ऊपर चलो। अगर वहाँ से क्रैश हो जाता है और वो आ जाता है अस्सी डॉलर, तो हमारे पास अपॉर्चुनिटी होगी उसको और नीचे बाय करने की। लेकिन अगर वो यहाँ से चला जाता है एक सौ बीस के बाद दो सौ डॉलर, तो हमारे पास अपॉर्चुनिटी होगी अपना स्टॉप लॉस को आगे मूव करने की, और स्टॉप लॉस को ले जाओ अब आप एक सौ साठ डॉलर के ऊपर, ताकि आपका साठ डॉलर का प्रॉफिट जो है वो कंफर्म हो जाए, सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट, और चालीस परसेंट जो है आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होगा। अगर उससे मार्केट और ऊपर चली जाए तो उसको और आगे मूव कर दो। इसी तरीके से आप मार्केट के अंदर फिलहाल ट्रेडिंग करो।
प्रॉफिट बुक करने को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दो, क्योंकि अगर आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया तो everything will be waste in the market. Rally जितनी मर्जी दिख जाए आप लोगों को, अगर आप प्रॉफिट बनाना नहीं सीखे, प्रॉफिट को बुक करना नहीं सीखे, तो सब टोटल वेस्ट है। फिलहाल बीटीसी थोड़ा सा ऊपर नीचे होता हुआ दिखाई दे रहा है जब मैं वीडियो को बना रहा हूँ। बाईस हज़ार नौ सौ के करीब अभी लगा था, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर दोबारा चल रहा है, लेकिन अभी कोई नेगेटिव न्यूज़ मेरे को तो समझ अभी फिलहाल आई नहीं है। अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ आती है फॉर श्योर सिनेरियो चेंज हो सकते हैं, लेकिन अभी आई बिलीव जनवरी थर्टी फर्स्ट तक हमने प्रेडिक्ट किया था मार्केट अच्छी जाएगी और काफ़ी गजब मार्केट ने परफॉर्मेंस दी है। एंड आई बिलीव कि आगे भी मार्केट थोड़ा सा अच्छा ही जाएगी, बुरा जाने के चांसेस कम दिखाई दे रहे हैं। तो अभी आप अगर ट्रेडिंग कर रहे हो, लेवरेज जो है वो बहुत छोटी लेना, two x three x leverage डालनी शुरू करो, आप लोगों को बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगी futures trading भी करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, till then bye bye, take care and have fun. And make sure video के नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है बीटीसी कहाँ तक जा सकता है, क्या तीस हज़ार डॉलर हम देख सकते हैं कि नहीं देख सकते फरवरी के अंदर, क्या आपको लगता है बीटीसी पंद्रह हज़ार पाँच सौ डॉलर को तोड़ेगा, जो कि मैं अब प्रिडिक्ट कर रहा हूँ, जो कि मैं मार्केट सिनेरियो देख रहा हूँ, चार्ट्स को देख रहा हूँ। आई डेली डाउट कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ फिलहाल टूटेगा, अनलेस एंड अनटिल बहुत बैड सिनेरियोज मार्केट के अंदर फिलहाल आ जाए, ग्लोबल इश्यूज बहुत सारे मार्केट के अंदर सामने आ जाए, उस वो अगर होता है तो ही मेरे को लगता है पंद्रह हज़ार पाँच सौ फिलहाल टूटेगा। Otherwise I am feeling doubt about it कि अब वो पैटर्न जो है वो फिलहाल ब्रेक होना डिफिकल्ट ज़रूर हो।